हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मुकेश और आप देख रहे हैं Technical Mukesh। दोस्तों, अगर आप भी इस तरह का HD quality का पोस्ट बनाना चाहते हैं अपने ShareChat के लिए या अपने इंस्टाग्राम के लिए, तो आप बिल्कुल सही वीडियो पे क्लिक किए हैं। आप वीडियो को ध्यान से देखें, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। आप ये वीडियो देखने के बाद से आसानी से HD quality में पोस्ट बना सकते हैं और पोस्ट बना के अपने ShareChat पे गोल्डन बैज, क्रिएटर बैज सब कुछ आसानी से ले सकते हैं। क्योंकि दोस्तों हमारी पोस्ट सही नहीं होती है और हम फार्म भरते हैं क्रिएटर के लिए और हमें क्रिएटर नहीं मिल पाता है। तो सो आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ही लाभदायक होने वाला है, आप इस वीडियो को ध्यान से देखें। तो चलिए दोस्तों, मैं वीडियो स्टार्ट करता हूँ। दोस्तों, आपको पोस्ट बनाने के लिए तीन ऐप का ज़रूरत पड़ेगा। जो पहला ऐप है पिंटरेस्ट, जिसमें से हम बैकग्राउंड डाउनलोड करते हैं, क्योंकि पिंटरेस्ट ऐप में बैक, कोई भी बैकग्राउंड आप डाउनलोड कर सकते हो आप आसानी से। उसमें सारे बैकग्राउंड जो होते हैं HD quality के होते हैं। और दूसरा आपको ज़रूरत पड़ेगा किसी भी, जैसे कि आप शायरी का पोस्ट बनाना चाहते हैं तो शायरी वाला ऐप डाउनलोड कर ले, या कोट्स का पोस्ट बनाना चाहते हैं तो कोट्स का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लें। और तीसरा आपको पड़ेगा जिसमें हम पोस्ट को बनाएंगे, क्रिएट करेंगे, एडिटिंग करेंगे, वो तीसरा ऐप है पिक्सल लैब। तो चलिए दोस्तों, मैं तीनों ऐप डाउनलोड कर लिया हूँ, उसका तीनों का मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप चाहें तो वहाँ से जाके डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए मैं चलता हूँ अपने पिंटरेस्ट ऐप पे और आपको बैकग्राउंड डाउनलोड करके दिखाता हूँ। तो देखिए दोस्तों, मैं आ गया अपने पिंटरेस्ट ऐप पे। अब यहाँ से आपको किस टाइप का बैकग्राउंड चाहिए, जैसे कि मुझे शुभकामनाएं वाला पोस्ट बनाना है तो कोई मॉर्निंग वाला बैकग्राउंड लेता हूँ। तो यहाँ पे हम लिखेंगे, यहाँ पर हम लिख देंगे morning, morning background, morning background लिख के और यहाँ पे हम सर्च कर। तो दोस्तों देखिए हमारे सामने कुछ इस तरह का ओपन होके आएगा। तो इसमें देखिए बहुत सारे मॉर्निंग का बैकग्राउंड आ गया है, नेचर वाला, या आपको जिस टाइप का चाहिए उस टाइप का आ गया है। आप इस पर क्लिक करें, जैसे कि आपको ये पसंद है तो इस पर क्लिक करना, नहीं तो इससे रिलेटेड और भी बहुत सारे नीचे आएंगे, तो जो आपको पसंद हो उसको आप डाउनलोड कर लें। फिर डाउनलोड कैसे करना है दोस्तों, आपको ऊपर थ्री डॉट दिख रहा होगा, थ्री डॉट पे क्लिक करना है और यहाँ देखिए डाउनलोड इमेज का ऑप्शन आ रहा है, डाउनलोड इमेज पे क्लिक करके आप क्लिक करेंगे, डाउनलोड हो जाएगा। दोस्तों मैं डाउनलोड कर लिया हूँ। चलिए मैं आपको लेके चलता हूँ अपने पिक्सल लैब में और वहाँ से आपको करके दिखाता हूँ कि कैसे हम पोस्ट क्रिएट करते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये हम है हमारा पिक्सल लैब, मैं इसको ओपन कर लिया।
और जो टेक्स्ट आएगा उसको हम डिलीट कर देंगे। और दोस्तों उस, उसके बाद से हमें क्या करना है, ऊपर दिख रहा होगा आपको थ्री डॉट थ्री डॉट पे क्लिक करना है। और देखिए ऊपर आ रहा है option use image from gallery, use image from gallery पे हम क्लिक करेंगे तो सीधे हमारे गैलरी में लेके जाएगा। और यहाँ से हम किस बैकग्राउंड पे हमें पोस्ट क्रिएट करना है वो बैकग्राउंड हम ले लेंगे। तो मैं इसको ले ले रहा हूँ। और यहाँ से देखिए आपको ये सही का जो निशान है इस पर हम सही कर देंगे। तो ये आ गया दोस्तों हमारा बैकग्राउंड। अब हमको इसके लिए कोई शायरी या कोट्स या जो भी आप लिखना चाहते हैं तो उस हिसाब से आप उस ऐप को ओपन कर लें। जैसे कि मैं पहले ही बता दिया था आपको कि उसके लिए कोई ऐप डाउनलोड कर लें, नहीं तो आपको याद है तो आप लिख सकते हैं। देखिए दोस्तों मैं एक ऐप डाउनलोड किया हूँ, यहाँ से मैं कोई कोट्स ले लेता हूँ। तो यहाँ से मैं एक प्रेरणादायक पे जाता हूँ, प्रेरणादायक का कोई कोट्स ले लेता हूँ। देखिए इंसान के जिस्म का सबसे खूबसूरत हिस्सा, तो मैं इसी को ले लेता हूँ। और यहाँ देखिए कॉपी का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ से आप कॉपी कर सकते हैं। तो ये मेरा कोट्स कॉपी हो गया। अब मैं चलता हूँ पिक्सल लैब में। तो दोस्तों आपको लिखने के लिए क्या करना होगा, ऊपर प्लस आइकन पे क्लिक करें और यहाँ टेक्स्ट पे क्लिक करें। यहाँ पे क्लिक करने के बाद से आप नीचे आएंगे तो जो ये दिख रहा है ये पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे एडिट पे क्लिक कर देंगे। तो देखिए हमारा यहाँ आ गया। अब न्यू टेक्स्ट जो है इसको यहाँ से हम डिलीट कर देंगे। डिलीट करने के बाद से दोस्तों जो मैं कोट्स कॉपी किया था वहाँ यहाँ पे हम प्रेस करेंगे और इसको यहाँ पे पेस्ट कर देंगे। देखिए हमारा कोट्स आ गया। अब यहाँ ओके पे हम क्लिक कर देंगे। ऐसा करने के बाद से दोस्तों इसको हम दिख रहा होगा आपको, यहाँ से हम थोड़ा सा इसको एडजस्ट करेंगे ताकि हमारे बैकग्राउंड के हिसाब से एडजस्ट हो जाए। और देखिए दोस्तों हमारा जो टेक्स्ट है लाइन इधर उधर है, तो इसको हम बराबर एडजस्ट करने के लिए क्या करेंगे, नीचे जो ऑप्शंस आ रहे हैं इसको थोड़ा सा स्क्रॉल कर लेंगे हम। स्क्रॉल करेंगे तो आपको एक ऑप्शंस आ जाएगा एलिंग का, एलिंग एलिगिन पे क्लिक करेंगे और जो सेंटर वाला है उस पर क्लिक कर देंगे तो ये हमारा बराबर एडजस्ट हो जाएगा। अब दोस्तों जो हमारा टेक्स्ट है वो बहुत पतला है, तो हम इसको थोड़ा स्टाइलिश टेक्स्ट करेंगे। तो आपको स्क्रॉल करके यहाँ देखिए फॉन्ट का ऑप्शन आ रहा है, फॉन्ट पे क्लिक कर देना है और अपने माई फॉन्ट में चले जाना है। माई फॉन्ट पे जाएंगे तो बहुत सारे यहाँ पे फॉन्ट दिखेंगे आपको। तो यहाँ से जो आपको पसंद हो वो फॉन्ट ले लें। तो मैं ये वाला फॉन्ट ले लेता हूँ। देखिए दोस्तों थोड़ा सा चेंज हो गया। अब क्या करना है दोस्तों, हमें इसको थोड़ा कलरफुल बनाना है, क्योंकि वाइट कुछ खास नहीं दिख रहा है, तो इसमें हम थोड़ा सा कलर करेंगे, टेक्स्ट को अलग-अलग कलर करेंगे। तो हमें यहाँ देखिए कलर के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और कलर के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद से हम अब हमें यहाँ से जिस टेक्स्ट को हम अलग-अलग टेक्स्ट को अलग-अलग कलर दे सकते हैं, जिस टेक्स्ट को हमें जो कलर देना है वो दे सकते हैं। तो मैं ऊपर वाला जो दो लाइन दिख रहा है उसको मैं करता हूँ येलो कलर। तो यहाँ से आपको स्क्रॉल करके जितना आपको कलर चेंज करना वहाँ सेट कर दें और फिर प्लस पे क्लिक करें और यहाँ से येलो के तरफ लेके चले जाएं। जो ये गोला दिख रहा है इसको येलो की तरफ लेके चले जाएं और यहाँ से ओके कर दें। तो देखिए दोस्तों, ऊपर वाला जो हमारा टेक्स्ट है वो येलो हो गया और नीचे वाला जो है हमारा वाइट है। तो हम नीचे वाले को भी चेंज करना चाहें तो चेंज कर सकते हैं, नहीं करना चाहे तो नहीं करेंगे। अब यहाँ पे हमको सही के निशान पे क्लिक कर देना है। और दोस्तों इसमें हम थोड़ा सा, क्योंकि हमारा जो टेक्स्ट है वो अच्छे से शो अप नहीं हो रहा है, तो हम यहाँ पे इसको थोड़ा सा शैडो दे देंगे, थोड़ा सॉरी थोड़ा सा स्ट्रोक दे देंगे। तो देखिए यहाँ पे स्ट्रोक है, स्ट्रोक पे क्लिक करेंगे और यहाँ से इसको एनेबल कर देंगे और थोड़ा नीचे स्क्रॉल करेंगे और यहाँ पे कलर चूज कर लेंगे कि हमारे स्ट्रोक का कलर क्या होगा। तो हम ब्लैक कर देते हैं और इसको थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं, एट पे कर दें आप, आठ कर दें और यहाँ से सही के निशान पे क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ से देखिए दोस्तों शैडो है, हमें थोड़ा सा शैडो देंगे इसको, यहाँ पे एनेबल कर देंगे और उसके बाद से हमारा जो टेन है इसको हम थोड़ा कम कर लेंगे, इसको हम थ्री रख लेते हैं। और नीचे देखिए ऑफसेट जो है इसको भी हम माइनस, इसको माइनस हम एट कर लेंगे। ठीक है दोस्तों। और हम अपने जो फॉन्ट है, जो टेक्स्ट है हमारा, इसको थोड़ा सा हम बड़ा करेंगे। तो यहाँ साइज पे जाएंगे, साइज पे जाके इसको थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे अपने हिसाब से, इसको कितना आपको चाहिए उस हिसाब से आप सेट कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों हमारा पोस्ट बन के तैयार हो गया। अब हमें इसको नाइट में पोस्ट करना है तो गुड नाइट लिखेंगे, मॉर्निंग में करना है तो मॉर्निंग लिख देंगे। तो यहाँ प्लस के आइकन पे क्लिक करेंगे, फिर टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और यहाँ पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से इस टेक्स्ट को डिलीट कर देंगे और यहाँ से हम लिख देंगे जो भी गुड मॉर्निंग करना है तो हमें गुड मॉर्निंग लिख देंगे। यहाँ गुड मॉर्निंग लिख के यहाँ ओके पे क्लिक करेंगे, इसको यहाँ अंगुली से घसका के ला के यहाँ पे सेट कर देंगे। और फिर हम फॉन्ट पे चले जाएंगे क्योंकि हमें फॉन्ट थोड़ा चेंज करना है, अच्छा लुक देना है उसे। तो यहाँ से हम कोई दूसरा फॉन्ट चूज कर लेते हैं, कौन सा, चलिए ये वाला मैं फॉन्ट ले लेता हूँ। आप चाहें तो इसमें बहुत सारे फॉन्ट हैं, आप जो चाहें वो ले सकते हैं। अब इसका साइज़ थोड़ा बड़ा करना है, साइज़ पे जाना है, इसको स्क्रॉल करके बड़ा करना है और इसको सही से आप एडजस्ट कर दें। अब इसका भी कलर हमें देना है तो देखिए दोस्तों कलर मतलब सिंगल कलर नहीं, ग्रेडियंट करना है। तो इसको हम ग्रेडियंट पे क्लिक करेंगे और यहाँ प्लस आइकन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से ये देख रहे हैं आपको लेफ्ट साइड पे इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से कलर चूज करेंगे। तो मैं इसको थोड़ा सा ग्रीन कर देता हूँ और ये दूसरा जो है राइट वाला इस पर क्लिक करके और इसको मैं रेड कर देता हूँ।
देखिए हमारा कुछ इस तरह का कलर बनेगा, तो ये अच्छा नहीं दिख रहा है तो हम इसको चेंज करेंगे। तो जो ग्रीन है उसको हम वाइट कर देते हैं। अब इसको हम यहाँ पे थोड़ा स्ट्रोक देंगे ताकि हमारा जो टेक्स्ट है अच्छे से शो अप हो। तो यहाँ से हम स्ट्रोक पे जाएंगे, स्ट्रोक पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हम स्ट्रोक को ब्लैक कर देते हैं और इसको स्ट्रोक को थोड़ा सा हम बड़ा करेंगे और यहाँ शैडो भी दे देंगे हम। तो शैडो के लिए फिर इसको एट पे आप कर दें, फोर पे कर दें और इसको माइनस एट कर दें और इसको थोड़ा सा हम और बड़ा कर देते हैं। तो देखिए दोस्तों हमारा पोस्ट बन के तैयार हो गया। अब आपको जो लोगो लगाना है, वाटर मार्क जो लगाना है तो आप लगा सकते हैं। प्लस का आइकन पे क्लिक करें, फ्राम गैलरी पे क्लिक करें। फ्राम गैलरी पे क्लिक करेंगे तो आपको गैलरी में लेके जाएगा और आपका यहाँ पे कौन सा लोगो है उसको लगाना है तो आप यहाँ से अपना लोगो चूज कर लें। जैसे कि मैं लोगो अपना बना के रखा हूँ तो लोगो पे क्लिक करता हूँ और यहाँ से ये देखिए मेरा एम के एस लोगो है, तो मैं इसको ला के कहीं कोने में सेट कर देता हूँ। देखिए दोस्तों अब हमारा पोस्ट फाइनली बन के तैयार हो गया। अब हमें इसको सेव करना है। तो देखिए दोस्तों ऊपर ये जो मेमोरी का आइकन दिख रहा होगा आपको, इस पर क्लिक करना है और देखिए save as image, save as image पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको ये ऊपर वाले पे पीएनजी कर लेना है और डिफ़ॉल्ट जो है इसको अल्ट्रा कर लेना है, क्योंकि दोस्तों अल्ट्रा में जब आप करेंगे तो आपका जो पोस्ट होगा बिल्कुल HD quality में सेव होगा। अब यहाँ देखिए सेव टू गैलरी पे क्लिक कर देना है, थोड़ा वेट कर लें सेव। देखिए दोस्तों अब सेव हो गया। चलिए मैं आपको गैलरी में चल के दिखाता हूँ कि पोस्ट कैसा हुआ है। तो देखिए दोस्तों यही पोस्ट है। देखिए दोस्तों बिल्कुल HD quality. दोस्तों आप इस तरह का पोस्ट बनाएंगे तो आपको क्रिएटर वेरीफाइड होने से कोई नहीं रोक सकता है। आप ऐसा डेली रेगुलर बेसिस पे बैकग्राउंड चेंज करके पोस्ट बनाते रहें, आपका आईडी वेरीफाई हो जाएगा। आप ऐसा चार पाँच दिन तक पोस्ट बनाएं ऐसा बना के, और उसके बाद से फार्म फिल करें, आपका आईडी हंड्रेड परसेंट वेरीफाई हो जाएगा। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर देना, और नहीं पसंद आई हो तो सब्सक्राइब मत करना, कोई बात नहीं। ओके दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।